Hello everyone, good morning everyone, welcome to all of you. This is Pooja. Dear students, आज हम सभी लोग पढ़ेंगे cell के बारे में, है ना। जो cell है यानी कि The unit of life, हमारी लाइफ की जो एक छोटी से छोटी इकाई है वो क्या है, cell. तो सबसे पहले बात करेंगे कि cell टर्म किसने दिया, है ना, cell टर्म किसने दिया एंड cell की डिस्कवरी किसने किया। Then after समझेंगे कि सेल्स के टाइप्स क्या हैं एंड इसकी कौन-कौन सी cell ऑर्गेनली हैं एंड इसके क्या फंक्शंस हैं, है ना। तो फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं कि cell की डिस्कवरी किसने किया। जो सबसे फर्स्ट साइंटिस्ट थे यानी कि फर्स्ट टाइम रॉबर्ट हुक ने 1665 में डेड सेल्स की डिस्कवरी किया, है ना। रॉबर्ट हुक ने 1665 में जिस cell की खोज की थी वो cell क्या थी, डेड cell थी, डेड सेल्स थी। और उन्होंने क्यूरकस सुबेर में कॉर्क सेल्स जो प्रेजेंट होती हैं, क्यूरकस सुबेर प्लांट में जो कॉर्क cell प्रेजेंट होती हैं उन कॉर्क सेल्स की खोज की थी। और उन्होंने देखा कि जो कॉर्क सेल्स हैं वो इस तरीके से रूम जैसे थी, है ना, रूम लाइक स्ट्रक्चर्स थी जिन जिसे इन्होंने cell टर्म दिया, है ना। क्या दिया इन्होंने, cell टर्म दिया इसे। एंड अगर लिविंग cell की बात करें कि लिविंग cell की सबसे फर्स्ट टाइम डिस्कवरी किसने किया, तो वो थे एवी लुवेनहॉक, है ना। एंटोन वॉन लुवेनहॉक ने लिविंग cell की खोज की सबसे first time with the help of under the microscope. जो एवी लुवेनहॉक थे, ये क्या था, एक टाइम ये अपनी शॉप पर बैठे थे, इनकी एक शॉप हुआ करती थी और बारिश का टाइम था, तो बारिश के समय पर उन्होंने माइक्रोस्कोप की हेल्प से ये कुछ कार्य कर रहे थे, तो माइक्रोस्कोप की हेल्प से इन्होंने जो सॉइल है, सॉइल में कुछ ऑर्गेनिजम्स को देखा। जो सॉइल थी वहाँ पर सॉइल में इन्होंने कुछ ऑर्गेनिज्म को देखा, तो इनके माइंड में क्लिक किया कि चलो स्टडी करते हैं कि ये कौन से ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट हैं और किस टाइप के हैं। तब इन्होंने माइक्रोस्कोप के अंतर्गत उस ऑर्गेनिज्म की स्टडी किया, तब इन्होंने पाया कि ये तो cell है, ये एक लिविंग सेल्स हैं। और वो लिविंग cell क्या थी, वो living cell rod shaped organism थे, जिन्हें rod shape rod shaped organism जो बैसिलस बैक्टीरिया था, है ना। तो जो इन्होंने लिविंग cell की खोज की वो एक बैक्टीरिया था जो रॉड शेप्ड था। इसके साथ साथ एंटोन वॉन लुवेनहॉक ने also discover RBC cells, sperm cells and egg cells. तो इन्होंने RBC, sperm and egg cell की भी डिस्कवरी किया।
तो ये तो बात हो गई कि cell की डिस्कवरी, है ना। इन लोगों ने living cells and dead cells की डिस्कवरी किया, सेल्स के बारे में बताया, लेकिन अभी इन लोगों ने सेल्स एक्चुअल में क्या है ये नहीं बता पाए, है ना। तो इसको cell क्या है, cell का अपना यूनिक कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स क्या होना चाहिए, इसके लिए हम लोग पढ़ते हैं क्या, cell थ्योरी। इसके साथ साथ तो जब cell की डिस्कवरी हो चुकी थी तो उसी समय पर 1831 में, है ना, उसके बाद 1831 में रॉबर्ट ब्राउन ने cell के अंदर न्यूक्लियस की खोज की थी। क्लियर। अगर cell के बेसिस पर बात करें कि जो ऑर्गेनिज्म है, है ना, जो हमारे पास ऑर्गेनिज्म है वो कितने टाइप्स के होते हैं, या तो वो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं या फिर वो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं। Unicellular organism that means which is made of only one cells. जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है वो ओनली वन cell से बने होते हैं, है ना। उनकी सभी मेटाबॉलिक एक्टिविटी केवल एक cell में ही परफॉर्म होती हैं, वो वन cell ऑर्गेनिज्म होते हैं। जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है ये यूकैरियोटिक भी हो सकते हैं एंड प्रोकैरियोटिक भी हो सकते हैं। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में eukaryotic like bacterial cell and sorry prokaryotic cell like bacterial cell and protista, जितने भी प्रोटोजोअन्स हैं और स्लाइम मोल्ड हैं, डाइनोफ्लैजिलेट हैं, ये सभी के सभी क्या हैं, यूकैरियोटिक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म हैं। क्लियर। तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म प्रोकैरियोटिक भी हो सकते हैं एंड यूकैरियोटिक भी हो सकते हैं। इसके बाद multicellular organism which is made up of more than cell. Multicellular organism ऐसे ऑर्गेनिज्म जो एक से अधिक cell से जिनकी बॉडी बनी है उन्हें हम मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म कहते हैं। क्लियर। नाउ इसके बाद हम देखते हैं कि cell थ्योरी क्या है। cell को समझने के लिए हम लोगों को पढ़ना पड़ेगा cell थ्योरी। तो जो सबसे फर्स्ट टाइम cell थ्योरी दी गई वो थी हमारी क्लासिकल cell थ्योरी। जो क्लासिकल cell थ्योरी है इसको इसको दो साइंटिस्ट ने प्रपोज किया था। फर्स्ट इज 1838 में 1838 में मैथियस स्लाइडन, अ जर्मन बॉटनिस्ट, क्या थे ये, जर्मन बॉटनिस्ट थे और इन्होंने बहुत सारी प्लांट्स की cell पर स्टडी किया और बताया कि जो प्लांट है वो किससे बना हुआ है, डिफरेंट टाइप की सेल्स से प्लांट की बॉडी बनी हुई है। उन्होंने बताया कि डिफरेंट टाइप्स की जो सेल्स हैं उन्होंने पहले टिश्यू का फॉर्मेशन किया और टिश्यू से मिलकर कंप्लीट प्लांट का फॉर्मेशन होता है।
तो यहाँ से कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है जो मोल्थस स्लाइडेन है, ठीक है, ये कहाँ के रहने वाले हैं, तो जर्मन के, और ये क्या थे, ये बॉटनिस्ट थे। इसके साथ साथ आपको ईयर भी अच्छे से याद रखना है, ईयर से भी क्वेश्चन पूछा जाता है NEET में। क्लियर। एंड जो हमारे सेकेंड साइंटिस्ट थे यानी कि सॉन, ये ब्रिटिश जूलॉजिस्ट थे, ठीक है। 1839 में इन्होंने जो एनिमल्स की डिफरेंट टाइप की सेल्स होती हैं उस पर इन्होंने स्टडी किया। तो जो स्वान हैं, जो जूलॉजिस्ट हैं, इन्होंने एनिमल cell पर स्टडी किया और बताया कि जो एनिमल सेल्स है उसके सराउंडिंग में चारों तरफ जो एक मेम्ब्रेन, थिन मेम्ब्रेन प्रेजेंट है, उसको इन्होंने प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहा। इसको उन्होंने प्लाज्मा मेम्ब्रेन किया। और जो स्वान है इन्होंने also studies on plant cell, और इन्होंने प्लांट टिश्यू या प्लांट cell पर भी स्टडी किया और बताया कि जो प्लांट सेल्स हैं उनके पास क्या प्रेजेंट है, cell वॉल प्रेजेंट है। उनके पास क्या प्रेजेंट है, cell वॉल प्रेजेंट है, जो कि किसी भी प्लांट का एक यूनिक करैक्टरिस्टिक फीचर्स है। cell वॉल प्लांट्स में हमें देखने को मिलेगी। इसके साथ साथ हम लोग बैक्टीरिया में भी देखेंगे कि cell वॉल प्रेजेंट होती है, बट डिफरेंट कंपोजिशन होता है, इनका जो केमिकल कंपोजिशन है वो डिफरेंट होता है, बट cell वॉल हमें प्लांट में भी देखने को मिलती है और बैक्टीरिया में भी। जो प्लांट cell वॉल है ये सेलुलोज की बनी होती है और पेक्टिन्स की बनी होती है, लेकिन जो बैक्टीरिया की cell वॉल है ये पेप्टाइडोग्लाइकॉन्स की बनी होती, यानी कि एमिनो एसिड्स और कार्बोहाइड्रेट से मिलकर बनी होती है। तो जो उन्होंने बताया कि जो cell वॉल है ये यूनिक करैक्टर्स प्लांट cell का है। इसके बाद स्लाइडन एंड सॉन ने मिलकर एक आ, हाँ, जो cell थ्योरी दिया, उसमें उन्होंने कंक्लूजन निकाला कि जितने भी ऑल ऑर्गेनिजम्स हैं, all organism are made of cells, सभी के सभी ऑर्गेनिज्म चाहे यूनिसेलु-, यूनिसेलुलर हों या फिर मल्टी सेलुलर हों, सभी के सभी ऑर्गेनिज्म cell से बने हुए हैं। इसके बाद सेकेंड पॉइंट उन्होंने बताया कि cells are basic unit of life, यानी कि जो cell हैं वो लाइफ की एक बेसिक यूनिट है, एंड यानी कि फंडामेंटल्स एंड स्ट्रक्चरल जो यूनिट है बॉडी की वो क्या है, cell है। इसके बाद जो cell थ्योरी है, जो स्लाइडन एंड स्वान ने, यानी कि जो क्लासिकल cell थ्योरी है, इसके कुछ ड्रॉबैक्स रहे। ड्रॉबैक्स दैट मीन्स ये नहीं बता पाए कि जो प्री एग्जिस्टिंग सेल्स हैं, है ना, जैसे कि उन्होंने बताया कि ये एक हमारे पास सेल्स है, है ना, इन्हीं सेल्स से कि सभी के सभी ऑर्गेनिज्म बने हुए हैं, वो चाहे यूनिसेलुलर हों या वो मल्टी सेलुलर हों, बट यह नहीं बता पाए कि how new cell arise, they are didn't explain how new cell arise, नई cell का फॉर्मेशन कैसे होता है।
तो यहाँ पर देख लेते हैं कि क्लासिकल cell थ्योरी के कुछ डिमेरिट्स क्या हैं, उनके ड्रॉबैक्स क्या रहे। वायरसेस, सबसे पहला पॉइंट, जो cell थ्योरी है ये वायरस पर अप्लाई नहीं होती है। क्यों? क्योंकि जो वायरस हैं वो क्या है, आसेलुलर हैं। इसके साथ साथ virus non living and living organism के बीच की कनेक्टिव लिंक है, यानी कि जब तक वायरस होस्ट cell के बाहर रहते हैं ये नॉन लिविंग फॉर्म में रहते हैं, जब ये अपनी होस्ट cell में इंटर करते हैं तभी ये लिविंग होते हैं, है ना। तो जो वायरल सेल्स थी इन पर इनकी थ्योरी एक्सप्लेन नहीं कर पाई या इनकी थ्योरी लागू नहीं हुई। इसके बाद प्रोकैरियोटिक सेल्स, इन्होंने बताया कि इनकी cell थ्योरी में उन्होंने एक्सप्लेन किया कि वेल डिफाइंड न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, लेकिन जो प्रोकैरियोट सेल्स हैं इनमें तो nucleus without nuclear membrane present होता है, जिसे हम लोग न्यूक्लियॉइड कहते हैं, जिसे क्या कहते हैं, न्यूक्लियॉइड कहते हैं। तो यहाँ पर भी प्रोकैरियोट्स पर भी इनकी cell थ्योरी अप्लाई नहीं हुई। इसके बाद बात करते हैं कि multi nucleate conditions. Multi nucleate conditions में क्या होता है कि बहुत सारी ऐसी सेल्स प्रेजेंट हैं, जैसे कि स्पेसिफिक टाइप की लाइक टेप टेपिटल सेल्स। टेपिटल सेल्स कैसी होती है, मल्टी न्यूक्लिएटेड या फिर सीनोसिटिक होती हैं। तो जो मल्टी न्यूक्लिएटेड या सीनोसिटिक सेल्स होती हैं इन पर यह थ्योरी अप्लाई नहीं होती है cell थ्योरी, क्योंकि cell थ्योरी कहती है कि सभी सेल्स के पास क्या है, एक न्यूक्लियस है। इन्होंने बताया था कि cell के पास क्या है, एक न्यूक्लियस है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, है ना। तो ये थ्योरी अप्लाई नहीं होती है किस पर, मल्टी न्यूक्लिएट कंडीशंस पर। And next is cells without nucleus. According to the cell theory, a nucleus is present in every cell, but human RBC and sieve tubes of angiosperm are some cells that do not have nucleus. इन्होंने बताया कि सभी की सभी सेल्स में न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, लेकिन कुछ ऐसी भी सेल्स हैं जिनमें न्यूक्लियस एब्सेंट होता है, जैसे मैच्योर ह्यूमन की आरबीसी। इमेच्योर ह्यूमन की जो आरबीसी होती वहाँ पर तो न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, लेकिन जो मैच्योर ह्यूमन आरबीसी होती है उसमें न्यूक्लियस एब्सेंट होता है। इसके बाद जो सीव ट्यूब सेल्स होती है एंजियोस्पर्म प्लांट में, वहाँ भी न्यूक्लियस एब्सेंट होता है। तो यहाँ भी इनकी थ्योरी क्या हुई, डिस्कार्ड हो गई, अप्लाई नहीं हुई। इसके बाद एक नेक्स्ट साइंटिस्ट आए और उन्होंने इस जो cell थ्योरी है इसमें क्या किया, कुछ मॉडिफिकेशन किया, चेंजेस किया और एक न्यू थे न्यू cell थ्योरी दिया, जिसे हम लोग आज क्या कहते हैं, मॉडर्न cell थ्योरी कहते हैं। और यही मॉडर्न cell थ्योरी ही अप्लाई है, यही मॉडर्न cell थ्योरी आज आ, मानी जाती है। नाउ मॉडर्न cell थ्योरी को जो है मॉडि जो क्लासिकल cell थ्योरी है उसको किसने मॉडिफाई किया? एक जर्मन साइंटिस्ट थे, दैट इज रुडोल्फ वर्काउ, है ना। German scientist Rudolf Virchow gave the concept of omnis cellula e cellula in 1858। जो रुडोल्फ वर्काउ हैं इन्होंने एक कॉन्सेप्ट दिया था omnis cellula e cellula. Omnis means pre existing cells, है ना। ओमनिस मीन्स प्री, जो पहले से प्रेजेंट सेल्स हैं, and e means existing cells. उन्होंने बताया कि जितनी भी न्यू सेल्स का फॉर्मेशन होता है वो पहले से प्रेजेंट cell से ही नई cell का फॉर्मेशन होता है। उन्होंने क्या बताया कि प्री एग्जिस्टिंग cell से ही न्यू cell का फॉर्मेशन होता है। एंड देन आफ्टर जो मॉडर्न cell थ्योरी का कंक्लूजन निकल के आया, जो मॉडर्न cell थ्योरी दिया, इसमें हम लोगों को थ्री पॉइंट्स अच्छे से याद रखने हैं। First is all organism are made of cells, जो कि स्लाइडन एंड सॉन ने कहा था। इसके बाद सॉन ने बताया कि cells are the basic unit of life, है ना। एंड रोडोल्फ वर्को ने क्या बताया, all new cells, all new cells arise from pre existing cells. जो पहले से सेल्स प्रेजेंट है उसी से नई cell का फॉर्मेशन होता है और नई सेल्स मिलकर टिश्यू का फॉर्मेशन करती हैं और टिश्यू से किसी भी प्लांट या ऑर्गेनिज्म की होल बॉडी का फॉर्मेशन होता है, कंप्लीट ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन होता है। तो ये आपकी मॉडर्न cell थ्योरी है जिसके जिसमें आपको ये तीनों पॉइंट्स अच्छे से याद रखने हैं। क्लियर डियर स्टूडेंट्स, यहाँ से आप अच्छे से अपना नोट्स तैयार कर सकते हैं, है ना। यहाँ से आप अपना अच्छे से नोट्स तैयार कर सकते हैं और पढ़ने के साथ साथ आप अपना नोट्स ज़रूर बनाएं। चीज़ों को यहाँ पर टू द पॉइंट मेंशन किया गया है, चीज़ों को टू द पॉइंट्स यहाँ पर दिखा गया है और आप इन चीज़ों को इसी तरीके से टू द पॉइंट अपना नोट्स बनाते चलें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो डेफिनेटली आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ओके, नाउ अब बात करते हैं कि जो हमारे पास सेल्स प्रेजेंट हैं, है ना, वो कितने टाइप्स की हैं, कौन-कौन सी हमारे पास सेल्स प्रेजेंट हैं एंड उनका ओवरव्यू देखेंगे। एंड ओवरव्यू ऑफ सेल्स, यानी कि हम फिजिकली या फिर मॉर्फोलॉजिकली क्या-क्या एक सेल्स में डिफरेंस कर सकते हैं। जैसा कि हमने अभी बताया कि जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो यूनिसेलुलर हो सकते हैं या मल्टीसेलुलर हो सकते हैं, है ना। तो हमने बताया कि यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक भी हो सकते हैं एंड यूकैरियोटिक भी हो सकते हैं। तो जो Prokaryotic cell हैं, जो सबसे प्रिमिटिव सेल्स है, प्रो मीन्स प्रिमिटिव और कैरियोटिक मतलब कैरियन मीन्स न्यूक्लियस, ऐसी सेल्स जिनके पास बहुत ही प्रिमिटिव टाइप का न्यूक्लियस प्रेजेंट है, उन सभी सेल्स को हम क्या कहते हैं, Prokaryotic cell कहते हैं। Prokaryotic cell में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट है।
cell में जो जेनेटिक मटेरियल है ये विदाउट न्यूक्लियस प्रेजेंट है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, न्यूक्लियोइड कहते हैं। जो प्रोकैरियोटिक सेल्स है इसमें जो जीनोमिक, अ, डीएनए प्रेजेंट है, जो जीनोम प्रेजेंट है, इससे हम क्या कह रहे हैं, न्यूक्लियोइड कह रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर ट्रू हमारे पास न्यूक्लियस नहीं प्रेजेंट है, यानी कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट है। Next is histone protein absent, that means जो इनके पास जीनोम है, जो इनका डीएनए कंटेंट है, है ना, जो इनके पास डीएनए है वो कैसा है, विदाउट हिस्टोन प्रोटीन है, यानी कि इनके पास निकेड डीएनए प्रेजेंट है। Clear. Now mesokaryotic cells. Mesokaryotic cells क्या हैं, ऐसी सेल्स जिनके पास कुछ फीचर्स प्रोकैरियोटिक के भी हैं एंड कुछ फीचर यूकैरियोटिक cell के भी हैं। तो मीजोकैरियोटिक सेल्स कैसी होती हैं, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन तो इनके पास एब्सेंट है, ठीक है, क्या है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन तो इनके पास एब्सेंट है, but histone protein is present. जितनी भी मीजोकैरियोटिक सेल्स हैं उन सभी में हिस्टोन प्रोटीन प्रेजेंट है बट न्यूक्लियस मेम्ब्रेन एब्सेंट है। All unicellular, all unicellular eukaryotic organism placed in protista. Mesokaryotes कौन कौन से हैं, मीजोकैरियोट्स के अंतर्गत, अ, सभी के सभी प्रोटिस्टा आते हैं, यानी कि वो सभी ऑर्गेनिज्म को मीजोकैरियोट्स में रखा गया है। मीजोकैरियोट्स के कैरेक्टरिस्टिक को शो करते हैं, अ, जैसे कि dinoflagellates, slime mould and protozoans. Dinoflagellates, slime moulds, protozoans, ये सभी के सभी प्रोटिस्टा के अंतर्गत आते हैं। एंड जो प्रोटिस्टा है इसमें सभी के सभी यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म आते हैं। Clear, I hope you are understand. यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आया होगा, कोई डाउट नहीं होगा। नेक्स्ट इज Eukaryotic cell. जो यूकैरियोटिक सेल्स है हमारे पास उसमें क्या है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट है एंड हिस्टोन प्रोटीन भी प्रेजेंट है। जो हमारे पास डीएनए प्रेजेंट है उसमें क्या है, हिस्टोन प्रोटीन भी प्रेजेंट है एंड ट्रू न्यूक्लियस प्रेजेंट है। Eu means true and karyote means nucleus. तो यहाँ पर ट्रू न्यूक्लियस प्रेजेंट है, न्यूक्लियस में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन भी प्रेजेंट है, जो डीएनए है वो हिस्टोन प्रोटीन से सराउंडेड है। क्लियर, डीएनए में हिस्टोन प्रोटीन भी प्रेजेंट है। इसके बाद हम लोग थोड़ा देखेंगे कि जो प्रोकैरियोटिक सेल्स हैं एंड यूकैरियोटिक सेल्स हैं इनके बीच में क्या-क्या डिफरेंस है, है ना, कौन से ऐसे कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स हैं जो प्रोकैरियोटिक सेल्स को यूकैरियोटिक cell से अलग करते हैं। तो जैसा कि अभी हमने बताया कि प्रोकैरियोटिक cell में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट है, हिस्टोन प्रोटीन एब्सेंट है, बट यूकैरियोटिक सेल्स में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट है एंड हिस्टोन प्रोटीन भी प्रेजेंट है। Next is compartmentalisation absent. जो प्रोकैरियोटिक सेल्स हैं इनमें कंपार्टमेंट देखने को नहीं मिलते। सपोज एक घर बना हुआ है आपके पास, है ना, एक घर आपके पास बना हुआ है जिसमें क्या है, अलग अलग कमरे हैं, है ना, जिसमें क्या है, अलग अलग कमरे प्रेजेंट है, यानी कि किचन अलग है, स्टडी रूम अलग है, है ना, और डाइनिंग रूम अलग है। तो इस तरीके से क्या है, कंपार्टमेंट प्रेजेंट होते हैं। तो कंपार्टमेंट किस में प्रेजेंट होते हैं, यूकैरियोट में। बट जो प्रोकैरियोटिक सेल्स हैं उसमें कंपार्टमेंट नहीं प्रेजेंट होती, सभी की सभी जो एक्टिविटी हैं वो साइटोसोल में ही परफॉर्म की जाती हैं। Clear. Next is all membrane bound organelle absent. Prokaryotic cell में ऐसा हम नहीं कह सकते कि सभी की सभी ऑर्गेनली एब्सेंट होती हैं, that is wrong. All membrane bound organelle is absent. Membrane bound organelle जो भी होती हैं वो सभी की सभी एब्सेंट होती हैं। Ribosome, please correct this spelling, this is a right here, ribosome. ये क्या है, राइबोसोम है। जो राइबोसोम है ये कैसा है, सेवेंटी एस टाइप का है, है ना। जो राइबोसोम है ये सेवेंटी एस टाइप का है, जिसमें आपके पास स्मॉलेस्ट, स्मॉलेस्ट यूनिट क्या है, थर्टी एस, एंड जो लार्जेस्ट यूनिट है वो क्या है, फिफ्टी एस, है ना। Smallest unit is thirty S and largest unit is fifty S. इसके साथ साथ जो इसमें राइबोसोम प्रेजेंट है, इस राइबोसोम को क्या कहते हैं हम, पोलीराइबोसोम कहते हैं। क्या कहते हैं, पोलीराइबोसोम, या फिर इसे हम पोलीसोम कहते हैं। पोलीराइबोसोम का मतलब कि जब प्रोटीन का फॉर्मेशन होगा, जब ट्रांसलेशन की प्रोसेस होगी, तब जो मैसेंजर आरएनए हमारे पास है, है ना, क्या है जो हमारे पास मैसेंजर आरएनए, इस मैसेंजर आरएनए से आकर बहुत सारे राइबोसोम आकर बाइंड कर लेंगे, बहुत सारे राइबोसोम आकर बाइंड कर लेंगे और मेनी टाइप्स ऑफ जो पॉलीपेप्टाइड चैन का फॉर्मेशन करेंगे, है ना, कई सारी पॉलीपेप्टाइड चैन का फॉर्मेशन करेंगे जो भी cell को रिक्वायर होगी। तो ऐसे राइबोसोम को हम क्या कहते हैं, पोलीराइबोसोम या फिर पॉलीजोम कहते हैं। इसके बाद जो हमारे पास Eukaryotic cell है, यहाँ पर राइबोसोम जो है एट्टी टाइप्स का प्रेजेंट है। जो लार्जेस्ट यूनिट है वो हमारी सिक्सटी एस एंड जो स्मॉलेस्ट यूनिट है वो फोर्टी एस यूनिट है ना, वो फोर्टी एस यूनिट है। एक्सेप्ट माइटोकॉन्ड्रिया एंड प्लास्टिड, जो माइटोकॉन्ड्रिया एंड प्लास्टिड है इसमें हमें सेवेंटी एस टाइप का राइबोसोम देखने को मिलेगा।
जो माइटोकॉन्ड्रिया एंड प्लास्टिड है ये इंडोसिम्बायोंट थ्योरी के अंतर्गत हम लोग पढ़ चुके हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया और प्लास्टिड कैसे प्रोकैरियोटिक cell से इवॉल्व हुए थे। क्लियर? तो जो माइटोकॉन्ड्रिया है एंड जो प्लास्टिड है वो उनके पास जो राइबोसोम है वो सेवेंटी एस टाइप का राइबोसोम है। इसके बाद जो इनका राइबोसोम है वो कैसा है? मोनोसोम है। कैसा है? मोनोसोम, यानी कि जब ट्रांसलेशन की प्रोसेस होगी, जब प्रोटीन का फॉर्मेशन होगा, तब मैसेंजर आरएनए से आकर एक ही राइबोसोम बाइंड करेगा, है ना। तब मैसेंजर आरएनए से आकर एक ही राइबोसोम आकर बाइंड करेगा एटी एस टाइप का, जो कि इस कंडीशन को हम लोग मोनोसोम कहते हैं। क्लियर? इसके बाद प्रोकैरियोटिक cell में circular double stranded DNA present होता है। कैसा? Circular double stranded DNA. But eukaryotic cells में ये linear double stranded DNA present होता है। एंड जो प्रोकैरियोटिक सेल्स हैं इसमें जो है एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल या जीनोमिक मटेरियल प्रेजेंट होता है, जिसे हम लोग प्लाज्मिड कहते हैं। और प्लाज्मिड एक्चुअल में क्या है? ये सर्कुलर डबल स्ट्रैंडेड डीएनए ही होता है। जो प्लाज्मिड होते हैं ये एंटीबायोटिक रेजिस्टेंट होते हैं। जब हम लोग बायोटेक्नोलॉजी वाला चैप्टर पढ़ेंगे तब वहाँ पर हम देखेंगे कि प्लाज्मिड के क्या-क्या टाइप्स हैं, प्ला, प्लाज्मिड कितने टाइप्स का है और किस-किस एंटीबायोटिक्स के लिए रेजिस्टेंट होते हैं। क्लियर? अगर बात करें Eukaryotic cell की तो Eukaryotic cell में प्लाज्मिड एब्सेंट होता है। यहाँ पर आपका एक्सेप्शन है ईस्ट। ईस्ट में प्लाज्मिड प्रेजेंट होता है, जबकि ईस्ट क्या है? Eukaryotic cell है, फिर भी यहाँ पर आपको प्लाज्मिड देखने को मिलेगा। ईस्ट ब्लू ग्रीन एल्गी के अंतर्गत हम लोग पढ़ते हैं ईस्ट को। क्लियर? तो I hope यहाँ तक बहुत ही अच्छे से आपको समझ में आया होगा। यहाँ पर चीज़ों को हमने टू द पॉइंट मेंशन किया है और आप इन सभी पॉइंट्स को अच्छे से अंडरस्टैंड कर सकते हैं। क्लियर? इसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं types of types of cell on the basis of size and shape. Cell के साइज और शेप के बेसिस पर हम देखेंगे कि सेल्स कितने तरीके की होती हैं। जैसे कि हम लोग जब माइक्रोबायोलॉजी वाला चैप्टर पढ़ेंगे तब वहाँ पर हम कई तरीके से बैक्टीरिया को क्लासीफाई करेंगे on the basis of flagella, on the basis of structures and and on the basis of shape, है ना। जैसे कि अगर शेप के लिए बात करें तो रॉड शेप बैक्टीरिया जिन्हें हम बैसिलस कहते हैं, है ना, कॉमा शेप बैक्टीरिया जिन जिसे जिसका एग्जांपल विब्रियो है। इसके बाद स्फेरे स्फेरिकल शेप बैक्टीरिया जिन्हें हम कॉकस कहते हैं, है ना, एंड स्पायरुलम शेप की जिसे हम स्पायरुलम कहते हैं, स्पायरल शेप की जो होती हैं। तो different types of bacterial cell present होती हैं। तो ये तो बात हुई प्रोकैरियोटिक, लेकिन यूकैरियोटिक में, यूकैरियोटिक सेल्स में हम लोग डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की सेल्स देखते हैं। नाउ अगर बात करें कि स्मॉलेस्ट cell क्या है, है ना, सबसे स्मॉलेस्ट cell क्या है, दैट इज माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा को कहीं कहीं पीपीएलओ भी कहते हैं, बट एनसीईआरटी ने दोनों को डिफरेंटली डिफाइन किया है। पीपीएलओ, पीपीएलओ जो है ये आपका 0.1 माइक्रॉन मिली, माइक्रॉन मिली इसका डायमीटर है। इसके बाद लार्जेस्ट cell की बात करें, ये क्या है, नर्व cell, है ना, सबसे लार्जेस्ट cell और जो आ, कह सकते हैं कि ब्रांच्ड, है ना, सबसे लार्जेस्ट और ब्रांच्ड क्या है, नर्व cell है। लार्जेस्ट cell क्या है, ऑस्ट्रिच की एग cell सबसे लार्जेस्ट cell है। इसके बाद टिपिकल बैक्टीरिया की डायमीटर की बात करें या उसके साइज की बात करें तो क्या है, 1.2 माइक्रोमीटर। इसके साथ एक नॉर्मल बैक्टीरियल cell की बात करें तो 3.5 माइक्रोमीटर के अराउंड होती है। जो वायरसेस हैं, जो वायरस cell हैं, ये क्या है, बैक्टीरिया से छोटे होते हैं। जब इवानोवस्की ने वायरस की खोज की थी तब उन्होंने बताया था कि जो बैक्टीरियल फिल्टर पेपर होता है उससे वायरस cell जो है ना ये फिल्टर हो जाती हैं, यानी कि जो वायरस है ये बैक्टीरिया से भी छोटे होते हैं। तो जो वायरस cell हैं इनका डायमीटर कितना होता है, इनका साइज कितना होता है, 0.02 से लेके 0.2 micrometer. Clear. And next is अगर ह्यूमन बॉडी की बात करें तो ह्यूमन बॉडी में सबसे स्मॉलेस्ट cell जो है वो क्या है, स्पर्म है। एंड सबसे लार्जेस्ट cell ह्यूमन में क्या है, एग cell है, है ना। एग cell सबसे लार्जेस्ट cell है ह्यूमन की एंड सबसे स्मॉलेस्ट ह्यूमन cell क्या है, स्पर्म है। इसके साथ साथ जो आरबीसी का डायमीटर है वो 7 माइक्रोमीटर होता है, है ना। आरबीसी cell का माइक्रो जो साइज है वो कितना होता है, 7 माइक्रोमीटर है। इसे भी आप राइट डाउन कर लीजिए। Clear. Now here you can see different different types of cells. यहाँ पर आप डिफरेंट टाइप्स की सेल्स को देख सकते हैं, जैसे कि हमने डायग्राम की हेल्प से यहाँ पर चीज़ों को दिखाने की कोशिश की है।
Now this is a sperm cell and this is a egg cell. इनका क्या है, शेप चेंज है। जो सेल्स हैं इनका जो शेप होता है इनके फंक्शन की बेसिस पर होता है। जैसे स्पर्म cell इस तरीके से इलोंगेटेड इस तरीके से क्यों है, क्योंकि इसे तो मूव करना होता है, इसके अंदर मोटिलिटी होनी चाहिए, इसलिए स्पर्म cell का स्ट्रक्चर्स या शेप कुछ इस तरीके का होता है। इसके बाद जो एग सेल्स है ये राउंड शेप्ड होती है। रूट हेयर सेल्स ये क्या करती है, वाटर को एब्जॉर्ब करती है सॉइल से, तो कुछ ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स बनाती हैं। तो जो सेल्स हैं इनका जो शेप है इनके फंक्शन पर डिपेंड करता है कि cell कौन सा फंक्शन को परफॉर्म करने जा रही है। ये सेलिएटेड एपिथेलियम सेल्स हैं, है ना, जो एलोंगेटेड सेल्स हैं, एंड कॉलमनार एपिथेलियल सेल्स, ये आपकी मसल सेल्स हैं जो स्पेंडल शेप्ड की हैं। ये आपकी नर्व सेल्स है जो सबसे लार्जेस्ट cell है, है ना, क्या है, सबसे लार्जेस्ट cell है, that is nerve cell. Nerve cell क्या होती है, आल्सो ब्रांच्ड होती है, ऐसे एक न्यूरॉन से नेक्स्ट न्यूरॉन इस तरीके से अटैच होगा। तो नर्व सेल्स क्या है, अपने फंक्शन के बेसिस पर इसकी स्ट्रक्चर इस तरह से होती है। And this is a red blood cells जो कि कैसी है, बाई कॉनकेव है, राउंड एंड बाई कॉनकेव है। इसकी सरफेस एरिया लार्ज हो सके, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा हीमोग्लोबिन को ये एब्जॉर्ब कर सके, ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन को कैरी कर सके, इसलिए इसकी स्ट्रक्चर जो है राउंड एंड बाई कॉनकेव होती है। इसके बाद वाइट ब्लड सेल्स जिन्हें हम डब्ल्यू बी सी कहते हैं, तो डब्ल्यू बी सी का मेन फंक्शन क्या होता है, फाइगोसाइटोसिस करना, यानी कोई भी फॉरेन पार्टिकल्स आए उसे इंगल्फ कर लेना। तो इनकी स्ट्रक्चर्स अमीबॉइड शेप की होती है। क्लियर। तो लॉट्स ऑफ सेल्स प्रेजेंट हैं जो कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की होती हैं, इनका शेप्स डिपेंड करता है इनके फंक्शन पर। क्लियर। तो आई होप यहाँ तक आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी। मेरे हिसाब से तो यहाँ पर आपको कोई कन्फ्यूज़न नहीं होना चाहिए। एक बार हम फिर से स्लाइड को आपके सामने शो करते हैं, जिससे कि आप चाहें तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अगर आप पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। क्लियर। तो यहाँ से ये स्लाइड है, आपको यहाँ पर चीज़ों को टू द पॉइंट मेंशन किया गया है और आप चीज़ों को अच्छे से यहाँ से राइट डाउन कर सकते हैं। Okay, so thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे डिटेल में Prokaryotic cell क्या है, प्रोकैरियोटिक सेल्स की स्ट्रक्चर्स क्या है, इन सारे पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे। Okay, so thanks for watching.